आपने कभी सोचा है अगर मून कलरफुल होता तो कैसा लगता? चलो आज चंदा मामा को रंगों से भर दे। एंड उसके लिए सबसे पहले एक टेक्सचर्ड बेस रेडी करेंगे यूजिंग जेसो या acrylic white colour. Next fingers या पैलेट नाइफ से कुछ ऊबड़ खाबड़ टेक्सचर बना देते हैं। ये बहुत ही थेरेपेटिक है। वेल मूविंग ऑन, इसके ड्राई होते ही स्पॉन्ज की हेल्प से हम कलर्स को डैब करते हुए ऐड करेंगे। जब तक मैं इस मजेदार प्रोसेस को कर रही हूँ, जल्दी से बता दो आपका फेवरेट कौन है, मून या फिर स्टार्स। अब।